जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का ITI plus के एक नए वीडियो में। तो फ्रेंड्स, कौन नहीं चाहेगा भारतीय नौसेना हो, भारतीय वायुसेना हो या फिर भारतीय थल सेना हो, इन तीनों में नौकरी करना काफ़ी गर्व की बात है। और यहाँ पर भारतीय नौसेना यानी इंडियन Navy में काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आई है आपके लिए। फ्रेंड्स, यहाँ पर इंडियन Navy MR के लिए 2000 जो अप्रैल 2022 बैच है उसके लिए यहाँ पर 300 वैकेंसी आई हुई है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि कौन कौन इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और किनका किनका एडमिट कार्ड आएगा, कट ऑफ मार्क्स क्या होते हैं एडमिट कार्ड के लिए, क्या सबका एडमिट कार्ड आएगा, सिलेबस क्या होते हैं, कैसे आपको पढ़ाई करनी है ताकि आपका सिलेक्शन 100% हो जाए। ये सारी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और साथ ही जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करके उन दोस्तों तक पहुंचा दीजिएगा जो यहाँ पर फ़ैन है इंडियन Navy की, इंडियन आर्मी की और इंडियन एयरफोर्स की, ताकि वो भी इसके लिए अप्लाई कर सके। चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं इस वीडियो को। सो फ्रेंड्स, हमारे सामने जो नोटिफिकेशन है इंडियन Navy की ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और ये नोटिफिकेशन आई है अप्रैल 2022 बैच के लिए। तो इसके लिए यहाँ पर कितनी वैकेंसी है उसके बारे में फ्रेंड्स बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर बताई गई है, जैसा कि यहाँ पर प्रोस्पेक्टर में यहाँ पर टोटल वैकेंसी के बारे में बात करें तो टोटल 300 वैकेंसी अवेलेबल है और जो है यहाँ पर 300 वैकेंसी आई है। और इसके लिए Education क्वालिफिकेशन की बात करें तो इंडिया में किसी भी बोर्ड से अगर आप मान्यता प्राप्त बोर्ड से मैट्रिक पास किए हैं, 10th पास किए हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको पता होना चाहिए इंडियन Navy MR के लिए जो पोस्ट होती है वो पोस्ट होती है आपको सेफ की होती है, स्टेवार्ड की होती है, हाइजीनिस्ट की होती है। तो यहाँ पर पोस्ट की बारे में बात करें तो यही सब इस सब का काम होता है, सेफ और स्टेवार्ड और हाइजीनिस्ट। तो फ्रेंड्स, इसके बारे में आप भली भांति जानते हैं। तो कोई भी पोस्ट यहाँ पर बुरा नहीं होता। भारतीय सेना का सेवा करना, ये भारतीय का सेवा करना यहाँ पर काफ़ी गर्व की बात ही होती है। तो किसी भी पोस्ट को आपको छोटा नहीं मानना है, ये काफ़ी बड़ी पोस्ट होती है फ्रेंड्स अपने आप में। आइए फ्रेंड्स बात कर लेते हैं कि सिलेक्शंस कैसे होगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर कैसे सिलेक्शंस होगा। यहाँ पर जैसा कि Navy बता पहले होता था ये कि पहले आपसे एग्जामिनेशंस फी लिए जाते थे 250 रुपये, यानी 250 रुपये आपसे लिए जाते थे और यहाँ पर सबका एडमिट कार्ड जारी किया जाता था, सबको एग्जामिनेशंस के लिए बुलाया जाता था। लेकिन फ्रेंड्स अब क्या होता है, यहाँ पर सिलेक्शंस क्राइटेरिया, जैसे कि कोरोना पेंडेमिक आई है तब से जो सिलेक्शंस का क्राइटेरिया है यहाँ पर चेंज हुई है और यहाँ पर केवल जो क्या 5 गुना, यानी यहाँ पर वैकेंसी है फ्रेंड्स 300 वैकेंसी है और 300 वैकेंसी के हिसाब से देखें तो 5 गुना यहाँ पर लगभग 1500 कैंडिडेट को बुलाया जाएगा एग्जाम के लिए। एग्जाम यानी रिटन टेस्ट के लिए। रिटन टेस्ट फ्रेंड्स आपको जो है ऑनलाइन होते हैं। ऑनलाइन फ्रेंड्स यहाँ पर वैकेंसी के बारे में बात करें तो 300 वैकेंसी स्टेज वाइज होती है, यानी प्रत्येक स्टेट में अलग अलग वैकेंसी होती है और उसी हिसाब से यहाँ पर फ्रेंड्स कट ऑफ तैयार होते हैं। और कट ऑफ के बारे में बात करें कितना कट ऑफ जाते हैं फ्रेंड्स, अगर आपका कट ऑफ फ्रेंड्स बात करें तो कोई इसका एग्जैक्ट नहीं होता, सभी स्टेट का कट ऑफ अलग अलग होते हैं। यहाँ पर बात करें फ्रेंड्स कुछ राज्यों की कट ऑफ काफ़ी हाई चली जाती है, जैसे कि 85, 90 तक कट ऑफ चल जाती है, 95 तक कट ऑफ चली जाती है। कुछ स्टेट्स ऐसे होते हैं जैसे कि नागालैंड, मिजोरम, इन स्टेट का जो कट ऑफ जो है यहाँ पर 70% भी रहते हैं। तो इस हिसाब से देखें तो इसकी कोई यहाँ पर ऐसी नहीं है कि हाँ कितना हो जाएगा कट ऑफ। और फ्रेंड्स बात कर लेते हैं कि इस तरीके से आपको 1500 कैंडिडेट को बुलाया जाता है और यहाँ पर एग्जाम्स होते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे जाते हैं, हिंदी और इंग्लिश में जो क्वेश्चंस पेपर अवेलेबल होते हैं। क्वेश्चंस पेपर में आपको दो सेशन देखने को मिलेंगे, एक सेशन होगा आपका मैथमेटिक्स और जनरल साइंस का और दूसरा आपका सेशन होता है यहाँ पर जनरल नॉलेज का। जनरल नॉलेज से यहाँ पर फ्रेंड्स बात करें तो लगभग 25 प्रश्न पूछे जाते हैं। उसी तरीके से साइंस एंड मैथमेटिक्स से आपको 25 प्रश्न पूछे जाते हैं। कुल मिलाकर देखें फ्रेंड्स यहाँ पर 50 प्रश्न पूछे जाते हैं और ये 50 प्रश्न आपके जो है 10th level के, जो भी आपने 10th level में पढ़े हैं उससे पूछे जाते हैं। वहीं बात कर लेते हैं कि एग्जामिनेशन कितने आवर्स की होती है, तो एग्जामिनेशन यहाँ पर 30 मिनट की होती है, जो कि 30 मिनट काफ़ी कम समय होता है फ्रेंड्स। और इसमें जो है आपको अच्छा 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 से स्कोर करना होता है, तभी आपका यहाँ पर रिजल्ट यहाँ पर आती है, PFT के लिए आपको बुलाया जाता है। कुछ इस तरीके से फ्रेंड्स बात होती है। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं कि डेट क्या है अप्लाई की, कब से यहाँ पर अप्लाई शुरू हो रहे हैं। तो फ्रेंड्स आपको बता दें यहाँ पर 29 अक्टूबर से यहाँ पर अप्लाई होना शुरू हो रहे हैं और अप्लाई यहाँ पर 2 नवंबर तक होंगे। तो फ्रेंड्स आपको बता दें 29 अक्टूबर से 2 नवंबर के बीच में जा कर के आपको इंडियन Navy जो ज्वाइन Navy की ऑफिशियल साइट है, इस साइट से जाकर अप्लाई आप कर सकते हैं फ्रेंड्स। आप अप्लाई कीजिए, एडमिट कार्ड आएगा या फिर नहीं आएगा ये बोर्ड पे निर्भर करता है या आपके मार्क्स पे निर्भर करता है। तो अगर आप 10th pass out है तो यहाँ पर कोई एग्जामिनेशन भी नहीं लिए जाना है, बिल्कुल निःशुल्क है, तो आप अप्लाई कर दीजिए, हो सकता है आपका एडमिट कार्ड आ जाए फ्रेंड्स। तो कुछ इस तरीके से थे फ्रेंड्स। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स सिलेबस के बारे में कि क्या सिलेबस होती है, किस किस टॉपिक से कितने प्रश्न पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स हमारे सामने जो ये आ गया है सिलेबस आप जैसे आपको यहाँ पर दिख रहा है दो सेशंस में बटा हुआ है। सेशन ए में है आपका साइंस और मैथमेटिक्स, सेशन बी में आपका है यहाँ पर जनरल अवेयरनेस। और फ्रेंड्स बात कर लेते हैं सबसे पहले सेशन ए साइंस और मैथमेटिक्स के बारे में।
तो यहाँ पर साइंस और मैथमेटिक्स से आपसे प्रश्न जो पूछे जाएंगे वो पूछे जाएंगे फ्रेंड्स यहाँ पर नेचर ऑफ मैटर, यूनिवर्स में आपका प्लैनेट्स हो गया, अर्थ, सैटेलाइट, यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी, इससे प्रश्न पूछे जाते हैं फ्रेंड्स साइंस में। और यहाँ पर अगले यहाँ पर बात करें तो आगे यहाँ पर प्रश्न पूछे जाते हैं बल और गुरुत्वाकर्षण से, न्यूटन के नियम, यहाँ पर जो वर्क पावर एनर्जी है इससे प्रश्न पूछे जाते हैं। आगे फ्रेंड्स बात करें तो यहाँ पर उष्मा, तापमान, धातु अधातु, कार्बन और इनके अपरूप, जो हमारे मेजरमेंट होते हैं, एसआई यूनिट्स होते हैं, और यहाँ पर उससे प्रश्न पूछे जाते हैं। उसी तरीके से बात करें फ्रेंड्स साइंस में जो है आपको sound, wave, motion, atomic structure, इससे प्रश्न पूछे जाते हैं फ्रेंड्स। वहीं बात कर लेते हैं फ्रेंड्स आपको यहाँ पर मैथमेटिक्स में क्या क्या पूछे जाते हैं, तो मैथमेटिक्स में आपको जो है सिंप्लीफिकेशन से, रेशियो एंड प्रोपोर्शन, अलजेब्रा से पूछे जाते हैं, वहीं लाइनर इक्वेशन और यहाँ पर जो बेसिक ट्रिगोनोमेट्री है उससे प्रश्न पूछे जाते हैं। फ्रेंड्स जो भी प्रश्न यहाँ पर पूछे जाएंगे वो केवल मैट्रिक लेवल के होंगे। आपने मैट्रिक में अगर अच्छे तरीके से प्रिपरेशंस किया है तो आप अच्छे तरीके से यहाँ पर पास हो जाएंगे। फ्रेंड्स आगे हम आपको बताएंगे कि इसके लिए कौन सी बुक आपको अच्छी रहेगी। फ्रेंड्स यहाँ पर बात करें मैथ में तो यहाँ पर सिंपल जो मेंसुरेशन होता है वो आपसे पूछे जाएंगे। ज्योमेट्री के बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, एक दो प्रश्न ज्योमेट्री से आ जाते हैं। वहीं यहाँ पर बात करें फ्रेंड्स की आपसे एवरेज, मेड, मेडियन, मोड, कुछ इस तरीके से प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं आपको बात करें इंटरेस्ट में तो प्रॉफिट एंड लॉस से पूछे जाएंगे। वहीं कुछ परसेंटेज से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। यहाँ पर टाइम, स्पीड एंड डिस्टेंस और टाइम एंड वर्क से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप कवर कर लीजिए। ये जितने टॉपिक मैंने बताया है साइंस और मैथमेटिक्स के, अगर इनके आप इन सभी को अच्छे तरीके से कवर अप कर लेते हो, अच्छे तरीके से यहाँ पर रीड कर लेते हो, तो आपका यहाँ पर सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा फ्रेंड्स। आप सेशन बी के बारे में बात कर लेते हैं। सेशन बी हमारा आता है जनरल अवेयरनेस का। तो जनरल अवेयरनेस काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है एग्जामिनेशंस के रिव्यू से। यहाँ पर देखें एमआर के लिए तो ये इससे मतलब 25 प्रश्न पूछे जाते हैं और 25 प्रश्न में आपको पूछे जाएंगे ज्योग्राफी में आपको नदी, यहाँ पर मिट्टी, पहाड़, आइलैंड, इससे प्रश्न आपको पूछे जाएंगे फ्रेंड्स। हमारा जो है कल्चर और रिलीजन, फ्रीडम मूवमेंट, जो फ्रीडम मूवमेंट हमारा भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन है, इससे प्रश्न पूछे जाते हैं। और हिस्ट्री का जो मॉडर्न पार्ट है, मॉडर्न हिस्ट्री और यहाँ पर जो है आधुनिक इतिहास, ये काफ़ी इंपॉर्टेंस निभाता है फ्रेंड्स एमआर के एग्जामिनेशंस में। और ये बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, आगे पूछे जाते हैं international facts about India, heritage, art and dance, मतलब किस राज्य की कौन सा डांस है, तो इसको आप अच्छे तरीके से आपको याद करना है। वहीं हिस्ट्री पूछे जाते हैं डिफेंस एंड वार, जैसे युद्ध के बारे में कौन युद्ध कब हुआ था और कौन इसमें भाग लिया था, ऐसे पूछे जाते हैं। जो भारत के पड़ोसी देश हैं उसके बारे में पूछे जाते हैं, उनके क्या अवार्ड, मतलब उनके अवार्ड, किस बुक के कौन ऑथर है, और यहाँ पर कि कौन सी बीमारी किस न्यूट्रिशंस की कमी से होती है, ये सारे प्रश्न वहाँ से पूछे जाते हैं। और वहाँ पर करंट अफेयर भी पूछे जाते हैं। तो करंट अफेयर में अगर खेल का पोर्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप स्पोर्ट्स वाले पोर्शन को करंट अफेयर से कंप्लीट कर लेते हो तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी आपको करंट अफेयर यहाँ पर कर सकते हो स्कोर। वहीं बात करें करंट अफेयर्स के कितने प्रश्न पूछे जाते हैं। करंट अफेयर्स के फ्रेंड्स यहाँ पर 3 से 4 प्रश्न आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसमें अधिकतर स्पोर्ट्स से होते हैं। वहीं आपको बात जो नई नई होती है युद्धाभ्यास, उससे प्रश्न पूछे जाते हैं, तो उनको आपको अच्छे तरीके से देख लेना है। वहीं बात कर लेते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ कॉमन नेम, फुल फॉर्म्स वगैरह पूछे जाते हैं। वहीं आगे पूछे जाते हैं स्पोर्ट्स चैंपियंस, विनर्स, टीम और नंबर ऑफ प्लेयर, किस टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं और कौन टीम जो है किस कप के कौन विजेता है, उस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये रहा फ्रेंड्स इसके सिलेबस। और सिलेबस के बारे में बात करें इसके लिए कौन सा बुक खरीदे ताकि जो है हमारा 100% यहाँ पर हो जाए यहाँ पर। तो उसके लिए फ्रेंड्स क्या करना है, आपको SPD की साइंस ले सकते हो। SPD जो रेलवे सामान्य अध्ययन की बुक आती है, सामान्य अध्ययन जनरल अवेयरनेस के लिए आप सामान्य अध्ययन यानी रेलवे सामान्य अध्ययन SPD की आती है वो आप ले सकते हो। और यहाँ पर साइंस और मैथमेटिक्स के लिए, तो मैथमेटिक्स के लिए आपके पास जो भी बुक हो उसका जो पार्ट ए और पार्ट बी होता है, जितने टॉपिक मैंने बताया है पार्ट ए और पार्ट बी, बिल्कुल टाइप ए और टाइप बी प्रकार के आप प्रश्न को कर जाइए। हाँ, मैथमेटिक्स में हार्ड प्रश्न नहीं पूछे जाते, सिंपली वहाँ पर कैलकुलेशन थोड़ा सा टफ होता है, तो कैलकुलेशन आपको अच्छे तरीके से करना है। साइंस के लिए आप SPD के साइंस ले सकते हो और जितने भी टॉपिक बताया गया है केवल उसी टॉपिक पढ़ना है, आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है। जितने टॉपिक इसमें बताया गया है केवल उसी टॉपिक को पढ़ना है। तो यहाँ पर अच्छा स्कोर आप कर सकते हो एग्जामिनेशन में, आपका रिजल्ट यहाँ पर 100% होने वाले हैं। और फ्रेंड्स बात कर लेते हैं, अगर आप ITI पास हो तो आप बिल्कुल अप्लाई कीजिए, क्योंकि आप ITI पास हो तो आप अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर अगर आप ITI किए हो तो 10th के बाद ही किए होंगे। और ये जो है एलिजिबिलिटी यहाँ पर इसमें बात करें तो 10th वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ के बारे में और यहाँ पर एज के बारे में। तो फ्रेंड्स अगर आपका डेट ऑफ बर्थ 1 अप्रैल 2002 से लेकर के 31 मार्च 2005, मतलब 1 अप्रैल 2002 से लेकर के 31 मार्च 2005 के बीच में है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका डेट ऑफ बर्थ 1 अप्रैल 2002 से लेकर के 31 मार्च 2005 के बीच में है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो होपफुली इंडियन Navy MR का जो ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, अच्छा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही जितना हो सके अपने फ्रेंड्स, मित्र, ग्रुप वगैरह में शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ फ्रेंड्स, तब तक के लिए thanks for watching.